Hello everyone, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. इस वीडियो के माध्यम से मैं सोनाली आज आप सभी से मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज डिस्कस करने वाली हूँ, जो कि Bank of Maharashtra AFO exam के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन लाई हूँ। अगर आप Bank of Maharashtra एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे तो आप हमारा ये कोर्स परचेस कर सकते हैं। इस कोर्स की प्राइस सिर्फ आपको जो है फोर फिफ्टी रुपीज़ पड़ेगी। और अभी ये कोर्स आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि Bank of Maharashtra के एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है। उसके लिए जो है आपको जो है इस कोर्स में जो है complete notes of Professional Knowledge मिल जाएंगे, प्लस करंट अफेयर्स की ई बुक मिल जाएंगी। सभी जो नोट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्म में आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी। वन क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी, प्लस फिफ्टी प्लस मॉक टेस्ट आपको दिए जाएंगे। अगर आप फिफ्टी प्लस मॉक टेस्ट अलग से लेना चाहेंगे तो ये भी फैसिलिटी जो है वो अवेलेबल है। चलिए अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो में हमारे जो है सबसे पहले जो है वो एमसीक्यूज, जो फर्स्ट एमसीक्यूज है वो हम लोग चलिए डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा फर्स्ट एमसीक्यू क्या है? Which weed is single plant can produce about 5000 to 25,000 seeds. यानी ऐसा कौन सा वीड प्लांट है, एक सिंगल प्लांट जो 5000 और 25,000 से भी ज़्यादा जो है सीड्स को ग्रो करता है। तो यहाँ ऑप्शन में दिया गया है ग्रीन ग्रास। तो ग्रीन ग्रास तो हो नहीं सकता क्योंकि ये सीड्स नहीं प्रोड्यूस करता है। उसके बाद दिया गया है टोरेटो। तो टोरेटो ये जो स्पीसीज है वीड की, इसमें जो है सबसे पहले जो है हमारे जो है इसमें जो है पहले बीन्स लगती हैं, तो बीन्स लगने के बाद ही उसमें जो है सीड्स ग्रो होते हैं। तो ये भी जो है 5000 से 25,000 सिंगल प्लांट जो है सीड ग्रो नहीं कर सकता है। उसके बाद दिया गया है पार्थेनियम। पार्थेनियम यानी हम इस पार्थेनियम को जो है उसे जो है हम लोग कांग्रेस ग्रास कहते हैं। और कांग्रेस ग्रास जो है वो जो है 5000 से लेकर तो 25,000 तक जो है सिंगल प्लांट जो है सीड प्रोड्यूस कर सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पार्थेनियम। चलिए अब हम लोग दूसरा एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Which insect incidence is noticed on mature leaves curling and reddening of leaves will be observed. यानी एक इंसेक्ट जो है वो इस लीव्स पर आ चुका है, इस लीव्स को वो इन्फेक्ट कर रहा है। ये हम कैसे जान सकते हैं? जैसे कि मैच्योर लीव्स पर कर्लिंग आ गई है, रेडनिंग ऑफ लीव्स हो गई है, तो ये किस इंसेक्ट का इंसिडेंस हो सकता है, हमें जो है ये चेक करना है। तो सबसे पहले हमारा ऑप्शन में है वाइट फ्लाई। अगर वाइट फ्लाई लगी होंगी तो जो है लीव्स पर जो है वो रेडनेस आती है और कर्लिंग ऑफ लीव्स हो जाती हैं। तो ये दोनों भी जो है यहाँ पर दिए गए हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा वाइट फ्लाई। चलिए अब हम लोग जो है हमारी नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा तीसरा एमसीक्यू है, the dark green succulent shoot appear above the bud joint which are called. यानी आपको पता है कि सकुलेंट्स प्लांट्स होते हैं, सकुलेंट्स जो शूट्स होते हैं जो कि ग्रीन होते हैं कलर में, लेकिन जो है ऐसा लगता है उन लीव्स को देखकर कि जैसे कि इनमें पानी भरा हो और उन्हें जो है पानी की कम आवश्यकता होती है। ऐसे जो है प्लांट्स को सकुलेंट प्लांट्स कहा जाता है और उन पर जो शूट्स आते हैं, उन प्लांट्स के जो शूट्स आते हैं उनको सकुलेंट शूट्स कहा जाता है। और इन्हीं सकुलेंट शूट्स को लेकर जो है वो नया प्लांट जो है तैयार करते हैं। तो जब नया प्लांट तैयार किया जाता है तो इन सकुलेंट शूट्स पे जो है छोटे-छोटे बर्ड्स आते हैं। तो इन बर्ड्स को क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। तो इन बर्ड्स को जो है वो कहा जाता है वाटरी शूट्स। वाटरी शूट्स जो है इन प्लांट्स को कहा जाता है। इन शूट्स को जो है वो वाटरी शूट्स कहते हैं क्योंकि, अ, सकुलेंट्स प्लांट को ग्रो करने के लिए वाटर की आवश्यकता होती है। इन सकुलेंट लीव्स को हमें जो है वाटर के अंडर रखना पड़ता है और यहाँ से ये बर्ड्स आते हैं, इसीलिए इनको जो है वाटरी शूट्स कहा जाता है। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Which insects appear on the maturing leaves characterized by white spot on the lower surface of the leaves? यानी ये इंसेक्ट लगा है, हमें ये कैसे पता चलेगा? एक लीव्स होगा, उस लीव्स के लोअर साइड, एक अपर साइड हो गई और इसके नीचे की लोअर साइड पर जो है हमें जो है वाइट स्पॉट्स नज़र आएंगे। तो ये कौन सी इसकी होती हैं?
तो वो होती है green mites and red mite. Green mites और रेड माइट्स अपने स्पॉट्स जो है वो लीव्स पर छोड़ के जाती है। वाइट फ्लाई जो होती है वो खुद प्रेजेंट होती है, वो स्पॉट्स जो है वहाँ छोड़कर नहीं जाती, इसलिए ये ऑप्शन में नहीं होगा। स्पाइडर्स भी कोई स्पॉट नहीं छोड़ के जाते, वो एक जाला तैयार करते हैं, इसलिए यहाँ हमारा आंसर क्या हो गया है, green mites and red mites. इस तरह से जो है हमने जो है यहाँ देख लिया है कि ग्रीन माइट्स और रेड माइट्स जब लगते हैं तो वो लीव्स के लोअर पार्ट्स में क्या होते हैं, वाइट स्पॉट्स तैयार करते हैं। वाइट फ्लाई खुद प्रेजेंट होने के कारण वो किसी तरह से जो है वहाँ पर जो है स्पॉट्स तैयार नहीं करती है, उसके पॉट्स नज़र नहीं आते हैं। वाइट फ्लाई खुद आपको जो है वहाँ पर नज़र आ जाएगी। चलिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks is necessary for functioning of plant enzyme to produce carbohydrate, sugar and fats. यानी ऐसे हमें कौन से न्यूट्रिएंट की ज़रूरत है जो कि प्लांट्स एंजाइम में जो है कार्बोहाइड्रेट्स प्रोड्यूस करेगा, शुगर प्रोड्यूस करेगा और फैट्स प्रोड्यूस करेगा। कार्बोहाइड्रेट, शुगर और फैट जो है ये फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन और सीओटी को रिलीज करने के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट फॉर्मेशन होता है। तो ये फॉर्मेशन किन न्यूट्रिएंट्स की वजह से होता है? हाँ, वैसे तो हमें इन प्रोसेस पर सभी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन पर्टिकुलर जो है कार्बोहाइड्रेट्स, शुगर और फैट्स को रिलीज़ करने के लिए हमें जो है मैग्नीशियम की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Once deposit in plant tissue is immovable, non translocabled, so therefore must be a constant supply for growth. यानी एक प्लांट टिश्यू में जो है जो ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है वो क्या होता है? वो होता है कैल्शियम। कैल्शियम जो है प्लांट टिश्यू में जो है कंसिस्टेंट सप्लाई करता है ग्रोथ को, ताकि जो प्लांट है वो अच्छे से बढ़ सके। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks is necessary for many enzyme functioning at the catalyst for the synthesis of chlorophyll. यानी क्लोरोफिल को सिंथेसिस करने में जो है कौन मदद करता है? तो जैसे कि हमने देख लिया यहाँ पहले ऑप्शन में है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम क्या करता है? वो प्लांट एंजाइम प्रोड्यूस करता है। कैल्शियम क्या करता है? वो प्लांट टिश्यू में कंसिस्टेंट ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यहाँ हमारा आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा आयरन।
Iron is necessary for many enzyme functions and act as a catalyst for the synthesis of chlorophyll. जैसे कि मैंने कहा कि फोटोसिंथेसिस में और रेस्पिरेशन में ये जो है सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं ये सारे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। तो आयरन जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है फॉर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks is involved in enzyme activity for photosynthesis, respiration and nitrogen metabolism. मैंने कहा ना सारे जो ये न्यूट्रिएंट्स हैं ये जो है फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन और नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो हमारा ऑप्शन में दिया गया है मैग्नीज। मैग्नीज जो है हमेशा जो है प्लांट में जो है एंजाइम एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, इसीलिए यहाँ पर जो है मैग्नीशियम, यहाँ जो है मैग्नीज, ये इसका आंसर हो जाएगा। कैल्शियम हमने देखा कि वो ग्रोथ के लिए इम्पोर्टेंट है, आयरन हमने देखा कि वो सिंथेसिस ऑफ क्लोरोफिल के लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Filling the blanks is a major component of protein, hormones, chlorophyll, vitamin and enzyme essential for plant growth. यानी प्लांट ग्रोथ में जो प्रोटीन सिंथेसिस होता है, हार्मोन तैयार होता है, क्लोरोफिल होता है, विटामिन होता है और एंजाइम होते हैं, उनके लिए क्या रिस्पॉन्सिबल होता है? तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है नाइट्रोजन। जैसे कि हम पहला ही डोज जो है हर प्लांट में जो डालते हैं एनपीके के सहाय से, तो हम लोग सबसे पहले जो है नाइट्रोजन सबसे ज़्यादा डालते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो प्रोटीन, हार्मोन और क्लोरोफिल और विटामिन एंजाइम में फॉर्मेशन में बहुत ही इसेंशियल होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks is necessary for seed formation, photosynthesis, protein formation and almost all except of growth and metabolism in plant. यानी क्या होता है जो सीड जर्मिनेशन फोटोसिंथेसिस के लिए इम्पोर्टेंट होता है, तो वो होता है फॉस्फोरस। फॉस्फोरस जो है वो seed germination, photosynthesis, protein formation में सबसे ज़्यादा जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Filling the blanks is necessary for formation of sugar, starch, carbohydrate, protein synthesis. Potassium is necessary for formation of sugar, starch, carbohydrate and protein synthesis. क्योंकि कैल्शियम हमने देखा कि ये ग्रोथ के लिए होता है, उसके बाद हमने देखा कि आयरन भी जो है क्लोरोफिल में होता है, इम्पोर्टेंट रिस्पॉन्सिबल, इसीलिए हमारा यहाँ आंसर हो जाएगा पोटेशियम। जैसे कि मैंने कहा ये तीनों न्यूट्रिएंट्स एनपीके के फॉर्म में हम लोग जो है इसमें जो है प्लांट को देते रहते हैं। उसके बाद हमारा एमसीक्यू है, filling the blanks is a structural component of amino acid, protein, vitamins and enzyme and it is essential to produce chlorophyll. यानी क्लोरोफिल को जो है क्या जो है अमाइनो एसिड, प्रोटीन और विटामिन्स जो है एक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट्स होते हैं जो कि फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन में बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं पूरे फॉर्मेशन की ग्रोथ लाने में। इसीलिए जो है यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सल्फर, क्योंकि सल्फर जो है इन स्ट्रक्चर को जो है, जैसे हमने स्ट्रक्चर देख लिया, जैसे अमाइनो एसिड का स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पे आप देखेंगे तो आपको कार्बन बॉन्ड दिखाई देगा, सल्फर बॉन्ड दिखाई देगा। तो इसी तरह से जो है सल्फर जो है एक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट हर एक इसमें होता है, अमाइनो एसिड में भी होता है, प्रोटीन में भी होता है, विटामिन्स में भी होता है और एंजाइम में भी होता है। चलिए अब हम लोग जो है हमारा जो है नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। What is the process to maintain soil fertility and plant nutrient supply. यानी यहाँ पर क्या पूछा गया है कि क्या है जो ऐसी कौन सी प्रोसेस है जो कि सॉइल फर्टिलिटी और प्लांट न्यूट्रिएंट सप्लाई की जो है प्रोसेस होती है उसको मेंटेन रखता है। तो यहाँ पहला ऑप्शन है इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। इसमें जो है हमारे जितने भी न्यूट्रिएंट हैं हमने जो अभी तक देखे हैं, सल्फर, नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, इन सबको जो है मेंटेन करके जो है सॉइल के लिए कितना अवेलेबल करना चाहिए, कौन सी सॉइल में किस भी नए प्रमाण पर हमें न्यूट्रिएंट डालना चाहिए, इस सार का मैनेजमेंट जो है ये जो है आईएनएम करती है। तो इसका आंसर हो जाएगा इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। फर्टिगेशन में हम सब सिर्फ वाटर से जो है वो फर्टिलाइजेशन करते हैं, तो वो जो है सॉइल फर्टिलिटी या फिर प्लांट न्यूट्रिएंट सप्लाई नहीं करता है। इरिगेशन में सिर्फ हम लोग वाटर ही सप्लाई करते हैं। The term refers to inherent capacity of soil to supply nutrient to plant in adequate amount and it is suitable proportion. तो इसमें पूछा गया है कि हम उस चीज़ को क्या कहते हैं जो कि सॉइल में जो है न्यूट्रिएंट का जो सप्लाई है, न्यूट्रिएंट का जो मेंटेनेंस है वो टिका कर रखता है और जो सूटेबल फॉर्मेशन में जो है प्लांट को सही मात्रा में न्यूट्रिएंट पहुंचाता है। तो वो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ए फर्टिलिटी। तो क्या है कि फर्टिलिटी ये जो प्रोसेस होती है इसमें जो है सॉइल के जो है पूरे न्यूट्रिएंट्स जो है उसमें अवेलेबल होते हैं और न्यूट्रिएंट की मात्रा से ही हम लोग जान सकेंगे कि सॉइल जो है वो कितनी फर्टाइल होती है।
मल्चिंग तो एक प्रोसेस है जिसमें उसके थ्रू हम लोग जो है प्लांट ग्रो करते हैं, तो मल्चिंग भी इसका आंसर नहीं होगा। उसके बाद सॉइल हेल्थ, सॉइल हेल्थ भी जो है इसका आंसर नहीं हो सकता। ये क्या है कि सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल होते हैं उसके हिसाब से सिर्फ हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सॉइल की हेल्थ कैसी है, लेकिन उसे वो जो है उसमें कैपेसिटी नहीं होती है कि वो सॉइल को जो है न्यूट्रिएंट सप्लाई कर सके। चलिए अब हम लोग जो है हमारे नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा नेक्स्ट एमसीक्यू है the terms to the interrelated step by which the individual uh, living organism assimilates food and uses it for growth and replacement of tissue. यानी जो इसमें हमें पूछा गया है कि उस चीज़ को क्या कहते हैं जहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है फूड को तो तैयार करता है, प्लस वो ग्रोथ भी होती है, प्लस वो जो है टिश्यू भी तैयार करता है। तो ये सारी चीज़ें जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में वो जो देते हैं वो किस माध्यम से हम, हम हमारी जो है बॉडी में वो प्रेजेंट होते हैं और वो हमें जो है एक एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, तो उसका आंसर हो जाएगा न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन जो है हम आप मार्केट में देखते हैं कि जो है अभी जो है अलग-अलग फॉर्म में जो है अलग-अलग फॉर्म में न्यूट्रिशन अवेलेबल होता है, क्योंकि वो हमारे जो है फूड जो है वो हमारे ग्रोथ के लिए और हमारे टिश्यू के ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। कोई भी डिफिशियंसी कभी भी किसी की ग्रोथ नहीं कर सकता, इसलिए हमारा ऑप्शन बी नहीं होगा। सी मिनरल्स सिर्फ जो है हमारे बॉडी को जो है मिनरल्स जो है वो न्यूट्रिएंट की कमी पूरी कर सकते हैं, लेकिन वो जो है वो पूरी तरह से ग्रोथ नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे मिनरल्स भी नहीं आएगा। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks is a term that takes into account the interrelationship of mineral elements in the soil. यानी ऐसी कौन सी चीज़ है जो है कि सॉइल को जो है मिनरल्स प्रोवाइड करती है, तो वो हो जाएगा प्लांट न्यूट्रिशन। हमने देखा ना कैल्शियम आयरन किस तरह से जो है एक जो है सॉइल की हेल्थ मेंटेन करने के लिए मदद करते हैं, उसकी फर्टिलिटी मेंटेन करने के लिए मदद करते हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option A plant nutrition. Minerals तो होगा नहीं क्योंकि minerals of elements in the soil उसका जो है इंटर रिलेशन ऑपरेशन पूछ रहा है। सॉइल फर्टिलिटी भी नहीं होगा क्योंकि सॉइल फर्टिलिटी जो है वो मेंटेन करता है सॉइल हेल्थ को।
चलिए अब हम लोग जो है हमारे नेक्स्ट एमसीक्यू के तरफ बढ़ते हैं। What insect attack is seen to be support stick spray chlorpyrifos at the rate five M L litre of water, यानी किस चीज़ का अटैक होने पर हम जो है क्लोरोपायरीफॉस जो है उसका जो है स्प्रे कर सकते हैं। तो वो जो होता है वो हम स्प्रे कब करेंगे? क्या हम वो इंसेक्ट लगने के बाद स्प्रे करेंगे? नहीं, कोई भी इंसेक्ट लगेगा तो क्या हम सिर्फ क्लोरोपायरीफॉस ही स्प्रेड करेंगे? नहीं, तो सेकंड नंबर हमारा नहीं हो जाएगा। माइट में भी हम लोग जो है क्लोरोपायरीफॉस नहीं यूज़ करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा टर्मिनेट। तो टर्मिनेट में हम लोग क्या करते हैं कि वो क्लोरोपायरीफॉस जो है हम लोग स्प्रेड कर लेते हैं ताकि उनका अटैक ना बढ़े, ठीक है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Ensure regular irrigation through deep and at least once in interval through basin irrigation is for how many days, यानी कितने दिन का इंटरवल होना चाहिए इरिगेशन में। तो सबसे पहले ऑप्शन में दिया गया है सेवन टू टेन डेज, उसके बाद दिया गया ऑप्शन बी में ट्वेंटी डेज, ट्वेंटी डेज यानी बहुत बड़ा इंटरवल हो जाएगा। उसके बाद दिया गया थर्टी डेज, वो तो उससे भी बड़ा हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा हो जाएगा seven to ten days. Take up summer ploughing to improve, यानी क्या इम्प्रूव करने के लिए हम लोग जो है सफल समर जो है प्लगिंग करते हैं। सारे क्रॉप्स निकलने के बाद हम लोग क्या करते हैं, समर प्लगिंग करते हैं। तो उससे क्या होता है, उससे सॉइल हेल्थ मेंटेन होती है। हार्वेस्टिंग भी एक प्रोसेस है और मल्चिंग भी एक प्रोसेस है, तो ये दोनों भी ऑप्शन नहीं होंगे। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सॉइल हेल्थ। एमसीक्यूज नेक्स्ट वाला हम लोग देख लेते हैं। Filling the blanks is a plant species of the Chenopodiaceae family native to the Andean region and adapted to diverse agroclimatic zone. ऐसा कौन सा प्लांट स्पीसीज है जो चीनोपोडेसी फैमिली से बिलोंग करता है, वो एडेनाइन रीजन में होता है और वो डिफरेंट एग्रोक्लाइमेटिक जोन्स भी अप, अपने आप में जो है वो झेल सकता है, तो वो क्रॉप हो जाएगा किनोवा। किनोवा जो प्लांट होता है ये भी छोटे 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 ऐसे ग्रेन्स होते हैं जो कि जिसमें जो है प्रोटीन सबसे ज़्यादा जो है अवेलेबल होता है, प्रोटीन सबसे ज़्यादा होता है किनोवा में। उसके बाद ऑप्शन में दिया गया है ओट्स। ओट्स में जो है ये जो है ओट्स जो है ये भी एक जो है प्लांट स्पीसीज है, लेकिन ये जो है उतनी मात्रा में जो है वो डाइवर्स एग्रोक्लाइमेटिक जोन को जो है अटैक को जो है वो मेंटेन नहीं कर सकता है, वो उसमें जो है हर, हर डिफरेंट क्लाइमेट में अपने आप को ग्रो नहीं कर सकता है। और जो भी अपने आप को डिफरेंट डाइवर्स एग्रोक्लाइमेटिक जोन में जो है अपने आप को मेंटेन नहीं कर सकता है। चलिए नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Is a good source of gluten free high quality protein including an excellent amino acid balance high fibre. यानी कौन सा प्लांट है जो ग्लूटेन फ्री है और हाई क्वालिटी ऑफ प्रोटीन हमें जो है वो प्रोवाइड करता है। तो सबसे पहले दिया गया है एमेरेंथस। तो एमेरेंथस में क्या होता है कि एमेरेंथस में जो है एमेरेंथस यानी हिंदी में हम इनको शतावरी बोलते हैं, और ये ऐसी स्टिक टाइप जो है ग्रीन कलर की जो है ये स्पीसीज रहती है जिसमें जो है प्रोटीन सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होता है। बार्ले भी नहीं हो सकता और ग्रीन बीन बीन्स भी नहीं हो सकता है, क्योंकि इनमें जो है एमेरेंथस से जो है कम प्रोटीन अवेलेबल होता है। चलिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Which farmers with land holding of up to are consider as marginal farmers, यानी जिनके पास कितने एकड़ लैंड है तो उन्हें जो है मार्जिनल फार्मर्स कहा जाएगा, तो उन्हें कहा तो वो हो जाएंगे वन हेक्टर लैंड वाले फार्मर्स। वन हेक्टर लैंड वाले फार्मर्स को हम जो है मार्जिनल फार्मर्स बोलेंगे। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks has commercial value for industrial oil and manufacturing of lubricants, polymer, cosmetics and medicines. इसमें क्या है कि ये पूछा गया है कि कौन सी ऐसी स्पीसीज है जो कि इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है for lubricants, polymers, cosmetic, medicine, यानी पेंट वगैरह बनाने में, पॉलीमर्स बनाने में, कॉस्मेटिक्स बनाने में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, तो वो होता है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल का सबसे ज़्यादा यूज़ हम लुब्रिकेंट्स, पॉलीमर्स बनाने में करते हैं। जैसे कि पेंट वगैरह की जो कंपनी होती है उसमें कैस्टर ऑयल जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस करते हैं। Every bunch pinnate with a inflorescence is called having both and female flowers, यानी इन्फ्लोरेंस में जो है, इन्फ्लोरेंस में जो है मेल और फीमेल फ्लावर्स दोनों भी जो है प्रेजेंट होते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें स्पाइक कहा जाता है। उन्हें क्या कहा जाता है? उन्हें स्पाइक कहा जाता है। पैनिकल तो एक अलग ही ये होता है और शूट्स तो निकलते हैं, सो ये दोनों भी ऑप्शन नहीं हो सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो है इसका जो है स्पाइक में जो है both male and female flower present होते हैं, इसलिए इन्फ्लोरेसेंस को स्पाइक कहा जाता है। नेक्स्ट एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू में जो है सबसे पहले पूछा गया है कि filling the blanks found wild in a subtropical evergreen in forest of Arunachal Pradesh and Assam in India. यानी ये जो स्पीसीज होती है प्लांट की वो जो है वो सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में भी मिलती है, अरुणाचल प्रदेश के और आसाम में भी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा पिंक वेलवेट बनाना। यानी ये जो बनाना होते हैं ना, ये जो है पिंक कलर में होते हैं, थोड़े से रेडिश कलर में होते हैं, इसीलिए इन बनानास को जो है पिंक वेलवेट बनानास कहा जाता है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। The species is called as candy cane banana, यानी किस स्पीसीज को जो है कैंडी कैन बनाना कहा जाता है? तो वो होता है मूसा कॉम्पेस्ट्रिस। ये जो बनाने होते हैं इनका स्ट्रक्चर थोड़ा बहुत जो है वो कैंडी की तरह होता है, यानी ये थोड़े मुड़े हुए होते हैं और ये जब उगते हैं तो ये वाइट और थोड़ी इसकी शेड जो होती है वो ये पर्पलिश होती है। तो पर्पलिश शेड होने की वजह से जो है इन्हें जो है और इनका शेप कैंडी की तरह होने की वजह से जो है इन्हें कैंडी कैन बनाना कहा जाता है। उसके बाद एमसीक्यू डिस्कस कर लेते हैं। Filling the blanks green manure can be grown in intercrop and intercorporated into soil around thirty to forty five days after planting. यानी जो है इस ग्रीन मैन्योर को जो है ग्रो करने के बाद जो है वो थर्टी टू फोर्टी फाइव डेज में प्लांट हो जाते हैं इनकॉर्पोरेट करने के बाद, यानी जो भी क्रॉप हमने लिया है उसके साथ हम इसकी जो है इंटरक्रॉपिंग कर सकते हैं। तो सोरगम की भी इंटरक्रॉपिंग नहीं होती है और कैस्टर की भी जो है इंटरक्रॉपिंग नहीं होती है। तो किस तो हमारा ऑप्शन में बच जाता है सनेब। तो सनेब की जो है वो इंटरक्रॉपिंग हो सकती है और वो ये हमें कम ही मात्रा में ले सकते हैं, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू देखते लेते हैं। Among all the cereal ranks third after wheat and rice in production. तो यहाँ पूछा गया है कि राइस और व्हीट के बाद किस चीज़ का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है? तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है मेज का। मेज़ का प्रोडक्शन यानी जैसे कि राइस और व्हीट जैसे ऑल ओवर वर्ल्ड में खाया जाता है, वैसे मेज भी ऑल ओवर वर्ल्ड में खाया जाता है। सोरगम और बाजरा जो है वो हमारी इंडिया में सबसे ज़्यादा खाया जाता है, लेकिन वर्ल्ड में नहीं खाया जाता।
इसलिए हमारा ऑप्शन हो जाएगा option A. Filling the blanks is concentrated in roots of plant and plays in an important role in nitrogen metabolism. यानी कौन सा न्यूट्रिएंट है जो कि नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है, तो वो हो जाएगा कॉपर, क्योंकि कॉपर जो है वो सबसे ज़्यादा जो है वो रूट्स में जो है सबसे ज़्यादा जो है रिकम्बल होता है और वो अपने आप को जो है रूट्स में सबसे ज़्यादा जो है ग्रोथ में कॉपर की ज़रूरत होती है। आयरन और कैल्शियम जो है वो जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं फोटोसिंथेसिस में। तो इसका आंसर हो जाएगा आंसर ए कॉपर। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। The plant family is well known for economically important bananas and plantains. यानी कौन सी फैमिली है बनाना की जो कि सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकली जो है इम्पोर्टेंट है, तो वो हो गई है मुसेसी, क्योंकि बनाना की फैमिली मुसेसी है। पोसेसी फैमिली होती है लेकिन पोसेसी फैमिली बनाना की नहीं है, और कंपोजिटेसी भी जो है वो बनाना की फैमिली नहीं है। There are only filling the blanks poor breeds in of chicken is available. यानी इंडिया में चिकन की कितनी ब्रीड है जो पुअरली अवेलेबल है, यानी हमारी इंडिया में ऐसी कितनी ब्रीड्स है जो ओरिजिनली हमारी हैं इंडिया की, तो वो एक तो हो नहीं सकती और जो है एक ब्रीड तो हो नहीं सकती है, तो इसलिए ऑप्शन बी नहीं होता है और थ्री भी नहीं है, तो ऑप्शन जो है हमारा ए फोर। तो फोर ब्रीड्स जो है हमारी ओरिजिनल ब्रीड्स हैं, जैसे कि एसिल है, कड़कनाथ है, चिटगोट है, ये जो स्पीसीज है ये हमारी जो है प्योर ब्रीड्स हैं चिकन की। तो हमारा ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ये हमारा जो है वो आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग जो है हमारा जो है नेक्स्ट एमसीक्यू जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा नेक्स्ट एमसीक्यू है breed, chicken breed is noted for its pungentity, high stamina, majestic gait and dog fighting qualities. यानी हमारी चिकन की ऐसी कौन सी ब्रीड है जो कि पंजेंसिटी यानी एक झगड़ालू कैरेक्टर होता है, हाई स्टेमिना मतलब उसमें स्टेमिना सबसे ज़्यादा होता है। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि मैजेस्टिक गेट यानी ये एक जो है चिकन की जो है ना एक लेग की जो होती है वो एक चाल होती है कि वो कैसी होनी चाहिए, और डॉग फाइटिंग क्वालिटीज़ यानी एक कुत्ते की तरह झगड़ने की उसमें क्वालिटीज़ होनी चाहिए।
तो यहाँ ऑप्शन में दिया गया है मुर्रा, तो ये तो हो नहीं सकती क्योंकि ये बफेलो की ब्रीड है। सील भी हमारी जो है ये ब्रीड नहीं है चिकन की, तो यहाँ ऑप्शन हो जाएगा option A Aseel, option A Aseel हो जाएगा। Which chicken breed is also known as Malai, यानी मलाई कहा जाता है, ऐसी कौन सी चिकन की ब्रीड है? हमने एसिल के बारे में देख लिया है, तो यहाँ पर एसिल जो है वो नहीं हो सकता है। उसके बाद यहाँ पे दिया है बूसरा, बूसरा भी यहाँ नहीं होगा, बूसरा जो है एक अलग ही ब्रीड है चिकन की, तो यहाँ हो जाएगा चिटगॉन, चिटगॉन को जो है वो मलाई कहा जाता है। Which chicken breed skin, beak, stank, toes and snows of feet are slate like in colour, यानी स्लेट लाइक इन कलर यानी उसका कलर जो है डार्क होता है। तो डार्क कलर की एक ही ब्रीड है तो वो होती है कड़कनाथ। कड़कनाथ ये जो चिकन की ब्रीड है ये पूरी तरह से ब्लैक होती है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option C. Which chicken breed is medium size bird, deep bodied, light feathers and alert in nature. तो हम एसिल के बारे में भी देख चुके हैं, कड़कनाथ के बारे में भी देख चुके हैं, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए भूसरा। भूसरा जो चिकन होती है ये मीडियम साइज बर्ड है, डीप बॉइड है, लाइट फीदर्स है एंड अलर्ट इन नेचर है। चलिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और location specific rural poultry variety for Jharkhand, यानी झारखंड के लिए स्पेशली कौन सी ब्रीड होती है? असील और कड़कनाथ हम देख चुके हैं, ये प्योर ब्रीड होती है इंडिया में, तो ये स्पेशली झारखंड के लिए नहीं होगी, तो ऑप्शन ये हो जाएगा झारसिम। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Which poultry breed is a dual purpose variety for free range farming in Assam, यानी आसाम के लिए जो है कौन सी ब्रीड है जो कि डुअल पर्पस के लिए यूज़ की जाती है। एसिल तो पूरी इंडिया में अवेलेबल है, कांजार ये एक वेराइटी नहीं है पोल्ट्री की, तो ऑप्शन ये हमारा आंसर हो जाएगा कामरूपा। कामरूपा ये किंगडम था पहले आसाम में, तो इसी हिसाब से इस ब्रीड का नाम जो है वो कामरूपा रखा गया। Which poultry breed is a dual purpose colour bird of Rajasthan, यानी जो है राजस्थान की जो है कौन सी जो है वो ड्यूअल पर्पस कलर बर्ड की वैरायटी है, तो वो हो जाएगी प्रतापधन। प्रतापधन ये जो है वो जो है साइलेंटली जो है पर्पल, थोड़ी सी ब्लैक ऐसे कलर में होती हैं ये प्रतापधन, तो इसका आंसर हो जाएगा Pratapdhan. Breeds from Central Avian Research Institute is situated, यानी सेंट्रल एवियन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ सिचुएशन है, तो वो होता है इजात नगर में, क्योंकि पटना और इगतपुरी में कोई रिसर्च सेंटर नहीं है ऐसा, और इसका आंसर हो जाएगा Izatnagar.
Which poultry breed is suitable bird for backyard farming in rural and triple areas developed by Project Directed on Poultry Hyderabad? यानी हैदराबाद के जो है प्रोजेक्ट डायरेक्टेड ऑन पोल्ट्री के इससे कौन सी वेराइटी जो है वो जो है फार्मिंग के लिए in rural and triple areas के लिए यूज़ की जाती है, तो वो है वनराजा। वनराजा जो वेराइटी है वो जो है ब्रीड जो है वो डेवलप की बाई गई इसकी वजह से project directed on poultry from Hyderabad. Which poultry breed is developed by Department of Poultry Science University of Agriculture Science? तो कौन सी ब्रीड है जो है Department of Poultry Science University of Agriculture Science से जो है डेवलप की गई, तो वो है स्वर्ण धारा। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है turkey in India have average egg weight. Turkey क्या होती है? टर्की जो है ये जो बर्ड होता है, ये जो बर्ड होता है ये जो है वो हमारा जो है बड़ा साइज़ में होता है और वो लार्ज साइज में होता है, जो कि चिकन से जो है वो बड़ी होती है ये वैरायटी टर्की। और इनके पीछे जो है ऐसे जो है एक मोर का जैसे फिदर्स रहते हैं, उसी तरह इसके पीछे जो है थोड़ा से ऐसे फिदर्स रहते हैं। तो हमें जो है यहाँ पे ये पूछा गया है कि इंडिया में जो टर्की अवेलेबल है उसका एक का वेट कितना होता है? उसका एक का वेट होता है 65 ग्राम्स। और टर्की का वेट कितना होता है? टर्की का वेट होता है 40 केजी या फिर 35 केजी की जो है वो टर्की होती है एक। Turkey in India have average day old young one weight, यानी वन डे ओल्ड यंग का जो है टर्की का वेट कितना होता है, तो यहाँ दिया गया है वो 50 grams. Turkey in India have average egg number, यानी एक टर्की इंडिया में जो है कितने अंडे दे सकती है, तो वो दे सकती है 80 to 100 gram. Turkey in India have incubation period of how many times? तो turkey in India have incubation period of how many times? तो इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब क्या होता है? तो इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब होता है कि अगर पर्टिकुलर टर्की की वेराइटी के जो है पर्टिकुलर वायरस अगर उसमें जो है इजेक्ट किया गया है या फिर उसमें किसी पैथोजन का अटैक हो गया है, तो उसको जो है होने के बाद वो कितने दिन के बाद जो है उसके सिम्टम्स या साइंस दिखने लगते हैं, तो उसे जो है इंक्यूबेशन पीरियड कहा जाता है। तो वो कितने दिन का होता है? वो होता है 28 डेज का।
उसके बाद जो है हमारा नेक्स्ट एमसीक्यू है, Turkey in India have the floor space required for zero to four week in per bird, यानी पर बर्ड को जो है कितनी फ्लोर प्रेस लगेगी, वो ज़ीरो टू फोर वीक्स यानी वो एक महीने का हो गया। तो एक महीने के टर्की को जो है कितना फ्लोर प्रेस लगेगा, तो वो लगेगा वन पॉइंट फाइव स्क्वायर फीट। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बढ़ते हैं। Turkey in India have the litter material should be spreaded in a circular manner with a diameter of. तो यहाँ सब दिया है कि टर्की को कितना लीटर मटेरियल लगेगा। लीटर मटेरियल यानी क्या होता है, टर्की का जो एक्स्ट्रा होता है एक्स्ट्रा, और उसका जो एक्सक्रीटा होता है, उसके जो फीदर्स जो उसके बॉडी से निकल चुके हैं, यानी एक प्रकार से जो भी वेस्ट मटेरियल होता है टर्की का, उसका जो है टर्की के लिए एक बेड तैयार किया जाता है, तो उसे जो है लीडर मटेरियल कहा जाता है। और वो लीडर मटेरियल वो जो है वो सर्कुलर मैनर में चाहिए। तो कितने डायमीटर का होता है, तो वो होता है दो डायमीटर का। दो डायमीटर का होने के बाद जो है उस पर जो है टर्की को रखा जाता है। वन मीटर का तो बहुत छोटा हो जाएगा और थ्री मीटर का तो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा टू मीटर। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है boiler production floor space is required, यानी एक बॉयलर को जो है कितनी फ्लोर पेस की ज़रूरत होती है, तो वो होती है वन स्क्वायर फुट पर बर्ड। चलिए अब हम लोग जो है नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Filling the blanks is caring of young chicks by providing warmth, feed and water, यानी कि यंग चिक को जो है वार्मथ, फीड और वाटर देने की प्रोसेस को, यानी उसे जो है पूरी तरह से उसका टेम्परेचर मेंटेन करना, उसके लिए एटमॉस्फेयर प्रेजेंट करना, इस चीज़ को यानी एक तरह से उसकी जो है केयरिंग करना, इस चीज़ को क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है ब्रूडिंग। उसे क्या कहा जाता है, ब्रूडिंग। यहाँ ऑप्शन में दिया गया है ब्रीडिंग, तो ब्रीडिंग हमारी एक प्रोसेस हो गई। उसके बाद लैक्टेशन भी जो है हमारी एक प्रोसेस हो गई है। एक मदर जो है मिल्किंग स्टेज के लिए आती है तो उसे लैक्टेशन कहा जाता है। तो यहाँ हमारा आंसर हो जाएगा ब्रूडिंग। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एमसीक्यू देख लेते हैं। Linear feeders are preferable for broiler up to two weeks is. Linear feeders यानी जो है एक तरह से जो है हम उन्हें जो खाना देते हैं, जो फीड हम जो है बॉयलर के लिए प्रोवाइड करते हैं, उसे जो है लीनियर फीडर्स कहा जाता है। तो ये लीनियर फीडर्स हमें जो है कितने सेंटीमीटर का चाहिए, अगर हमारा जो है बॉयलर दो वीक्स का होगा तो यहाँ पे उसका जो है कितना लीनियर लगेगा, लीनियर फिटर्स लगेगा, तो वो लगेगा 2.5 सेंटीमीटर। अगर आप कभी पोल्ट्री में गए होंगे तो यहाँ आपने देखा होगा कि ऐसा गोल सर्कल राउंड रहता है, उसके ऊपर जो है एक राउंड रहता है और यहाँ जो है फीड्स करने के लिए चिकन के लिए जो है ग्रेन्स रखे जाते हैं। तो इसे ही जो है वो लीनियर फीडर्स जो कहा जाता है। ये या तो एल्यूम का बना होता है या फिर बाम्बू का बना होता है या फिर वुडन का बनाया होता है या फिर आयरन का बना होता है। तो वो हमें कितने सेंटीमीटर चाहिए? वो हमें चाहिए 2.5 सेंटीमीटर्स। तो इस तरह से चलिए हम हमने एमसीक्यूज डिस्कस कर लेते हैं, कर लिए हैं। अगर आप ओपीएससी एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर चुके हैं और अगर आप उड़ीसा से हैं तो आप हमारा ये कोर्स परचेस कर सकते हैं। इस कोर्स की प्राइस सिर्फ 1999 रुपीज़ ओनली है और इस कोर्स में आपको जो है इस कोर्स का कंप्लीट सिलेबस, नोट्स वगैरह सारी चीज़ें जो है वो प्रोवाइड किए जाएंगे। होप आपको सबको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.